Hello viewers, मैं Dr. Pooja Malik आज की वीडियो में एक ऐसे करांतिकारी डिवाइस की विशे में बताऊंगी जिसका शायद ही आपने कभी नाम सुना हो यहां तेक कि आपके किसी रेलेटिव ने या किसी फ्रेंड ने भी इसका नाम नहीं सुना होगा इस डिवाइस में बहुत सारे स्ट्रोंग टेरा हर्ट्स टेकनीक का उपयोग किया जाता है यही टेरा हर्ट्स टेकनीक अब मोडर्न विज्ञान की देन है जो लोगों के जीवन में बहुत भारी बदलाव लाएगी तो आईए जानते हैं इस डिवाइस का नाम इस डिवाइस को कहते हैं आई टेरा केर डिवाइस ये जो डिवाइस है लोगों के जीवन में बहुत जल्दी बहुत बड़ा परिवर्तन लाने वाला है पूरा जीवन शैले ही बदल देगा यह विश्व की दस उननत टेक्नीक्स में से एक है और इस डिवाइस को चाइना ने एक हैल्थ डि ज्यानिक अलबर्ट आइंस्टाइन का तो नाम सुना ही होगा अलबर्ट आइंस्टाइन ने भविश्य वाने की थी कि चेकित्सा का भविश्य अब फ्रिक्वेंसी बेस्ट होगा आने वाले भविश्य में अब ये सब सच हो गई है अलबर्ट आइंस्टाइन ने जो भवि यक्ष प्रमान है यह जो यंत्र है यह heat और frequency दोनों उथपन करता है अब हम कह सकते हैं कि चिकिस्य का भविश्य यही है जो frequency पर आधारित होगा आइए अब हम जानते हैं कि टेरा हर्ट्स technology है क्या टेरा हर्ट्स frequency है क्या यह यह microwave और infrared wave के बीच में एक electromagnetic wave band है जिसमें 30 micrometer से लेकर 3000 micrometer की तीवरता की frequency होती है मैं आपको बताना चाहती हूं कि हमारा शरीर कोशिकाओं से निर्मित होता है और ये कोशिकाओं एक विशेश frequency पैदा करती है जब भी हमारी कोशिकाओं में इन frequency में कोई disturbance आता है तब ही हमारे शरीर में विकार उत्पन होता है तो ये device क्या करता है हमारी जो कोशिकाओं हैं उनकी frequency को ये maintain करता है ताकि हम बीमार ना हो हमारी कोशिकाओं में जो तीवर्ता frequency होती है वो 2 terahertz से लेकर 17 terahertz के मद्धे होती है और ये है जो device है ठीक हमारे शरीर की कोशिकाओं की भाती सेम प्रकार की frequencies को generate करता है इस device की सहायता से हम कम समय में विभिन तीवर्ता की frequencies उत्पन कर सकते हैं ये जो device बनाया गया है ये Chinese और जो पश्चिमी cytology department है उसकी जो technology है उसके mixture से इस technique को develop किया गया है जैसा कि मैंने पहले बताया कि यह जो है स्वास्त, विज्ञान, सैन्य, संचार, एवं क्रिशी को बदलने के लिए विश्व की दस सर्वोत्तम technology में से एक technology है टेरा हर्च frequency तीन किलोमेटर से लेकर 30 माइक्रोन के बीच में होती है और यही frequencies हम treatment के लिए use करते हैं अब मैं बात करूंगी टेरा frequencies के जो पांच important features हैं उनके विशे में तो सबसे पहला जो feature है वो है सुरक्षा हर किसी के मन में ये प्रश्ण उठता है कि भे ये जो device है वो सुरक्षित है या नहीं है मैं आपको बता दूँ ये जो device है पूर्ण रूपेंट प्रमानित है और patent है इस device को Chinese Academy of Science and Technology और SinoCam द्वारा patent कराया गया है इस device को बिना किसी परेशानी के किसी भी IU के व्यक्ती या बच्चों पर उप्योग किया जा सकता है तो हम कह सकते हैं ये पूरी तरह से सुरक्षी थे आईए अब हम बात करते हैं दूसरे मुख्य गुण की सेकिंड पॉइंट आता है आपका penetration टेरा कोड डिवाइस हमारे शरीर में 30 cm तक penetrate कर सकता है इसका अर्थ यह है कि ये 30 cm गहराई में हमारी सेल्स पर frequencies को भेज सकता है ताकि particular जगे पर treatment किया जा सके और इस प्रकार से यह हमारी bone marrow छोटी blood vessels में भी आसाने से penetrate कर सकता है यह device शरीर में रक्त संचार को भी दुरुस्त करता है अब हम बात करेंगे तीसरे important गुण की जिसको हम identification कहते हैं identification का मतलग पता लगाना, जानकारी हासिल करना यह जो device है हमारे शरीर में स्वस्त सेल को identify करता है और जो अस्वस्त सेल हैं, जो unhealthy cells हैं या कोशिकाएं हैं उन कोशिकाओं को बोड़ी से बाहर निकालने का काम करता है इसके साथ साथ यह नवीन कोशिकाओं के निर्मान को भी बढ़ाता है और जो damaged हो रही हैं जो कोशिकाओं उनको भी यह repair करता है ताकि वो फिर से अपना काम proper तरीके से कर पाएं अब हम बात करते हैं अगले गुन की activation, सक्रियन अर्थात यह जो device है यह एक तो शरीर के तपमान को maintain करता है और हमारी बोड़ी में जो कोशिकाओं कमजोर तथा निश्क्रिय हो जाती है उनको यह active करता है और साथ में जो हमारी परतिरक्षा प्रणाली है उसको भी यह strong करता है इसका पांचवा जो मुख्य गुन है वो यह है यह user friendly है इसे use करना बेहद ही सरल है इसमें किसी professional skill की कोई आवशक्ता नहीं होती क्योंकि इसे कोई भी operate कर सकता है क्योंकि यह Terra based device है तो आसानी से इसको operate किया जा सकता है इस device का प्रयोग रोगों वाले स्थान पर directly हमें use करना होता है और इसमें कोई विशेश प्रशिक्षण की आवशक्ता नहीं होती है यह बेहद ही सरल तरीके से उप्योग में लाया जा सकता है Terra device कैसे काम करता है Terra device निश्क्रिय कोशिकाओं को सक्रिय करता है blood circulation को बढ़ाता है और शरीर की जो extra नमी होती है उसको भी समाप्त करता है जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमारा शरीर 70% जल से बना हुआ है कहीं बार हमारे body के अंदर इस पानी की अधिकता हो जाती है प्रतिशता अधिक हो जाती है जिसके कारण हमारे अंगों में सूजन आने शुरू हो जाती है तो उस सूजन को भी ये terra device काफी हद तक कम कर देता है metabolic rate को बढ़ाता है यदि हमारा metabolic rate तीवरगती से काम करेगा तो हम बहुत जादा young और energetic feel करते हैं lethargyness हमारी बहुत जादा पीछे पिछड़ जाती है अगर हम इस device का उपयोग करते है तो metabolic rate अगर आपका अच्छा है तो आपका heart, kidney, liver बहुत अच्छे से function करते हैं जिससे आपके body की जो प्रणाली है वो सुचारू रूप से कारियरत रहती है इसके अतिरिक्त शरीर का जो endocrine glands है उसको भी ये सक्रिय करता है हमारी शरीर के अंदर बहुत सारी endocrine glands होती है जो हमारे अंगो पर directly काम करती है अगर ये काम करना कम कर देती है तो हमारे अंगो पर इसका बेहद खराब प्रभाव पड़ता है जिसकी वज़े से हम बीमारी की चपेट में आ जाते है तो यह device इन endocrine glands पर directly penetrate करके काम करता है और उनको active बनाता है अब हम यहाँ बात करते हैं कि यह किस प्रकार के रोगियों के लिए उपयोगिता में आ सकता है इसका उपयोग हरदर योगी, kidney रोगी, liver के रोगी और जो cancer के रोगी है या जिनको pancreatic disorder है वहाँ इसका प्रयोग किया जा सकता है और इसका उपयोग गरदन और जो peach की जो समस्याएं है वहाँ भी इस device का उपयोग किया जा सकता है और इस device के द्वारा जो उपचार किया जाएगा वो दिन में दो बार किया जाना चाहिए अब इसमें मैं एक विशेश बात यहां मेंशन करना चाहूंगी कि ठेरपी के बाद में कभी भी कोई भी थंडा पे पदार्थ ना ले ठेरपी के चार घंटे के बाद में नहाने का परकिरिया अवश्यद हो रहें क्योंकि नहाने से बोड़ी के अंदर जो टॉक्सिक सबस्टेंसिज हैं वो बाहर निकल जाते हैं और वीडियो के अंत में अब मैं बताना चाहती हूं कि जो टेरा कोर डिवाइस है ये तीन टेकनिक पर बेस्ट है जो टेरा के एर की जो डिवाइस की जो टेकनिक्स हैं वो है नमबर वन टेरा हर्स टेकनोलोजी नमबर टू क्वांटम टेकनोलोजी एंड नमबर थ्री इस आप्टिकल क्वार्स टेकनोलोजी मुझे लगता है कि जो जादतर जानकारे थी टेरा कोर्ड वाइस के विशे में वो मैं आपको बता चुकी हूँ अब इसके आगे की वीडियो मैं जल्दी ही बनाऊंगी ट्रीटमेंट कैसे करते हैं उसके विशे में भी आगे आने वाले वीडियो में मैं आपको जानकारे दूँगी मुझे आशा है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अंत में स्वास्त रहिए, मंगल रहिए, खुश रहिए थैंक यू, have a nice day, bye-bye